नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, हम बात करेंगे forest के बारे में, forest एक्ट के बारे में, indian forest act और WILD LIFE PROTECTION ACT 1972 के बारे में। गाइड्स, आज बात करेंगे हरिद्वार के अंदर Raja ji national park, social forestry और शिवालिक forest के बारे में। दोस्तों, आप जानते हैं forest हमारे लिए, हमारे जीवन के लिए बहुत ही उपयोगी चीज़ है, पर्यावरण के लिए बहुत उपयोगी है। इसके अंदर जो हमारे वाइल्ड लाइफ रहता है वो पर्यावरण का संतुलन बनाए रखता है। यहाँ बहुत महंगे महंगे प्लांट्स हैं, पेड़ हैं, जिसमें सागौन के पेड़ हैं, शीशम के हैं और खैर के पेड़ हैं। खैर के और शीशम के, सागौन के पेड़ों की कटाई बहुत होती है, स्मगलिंग होती है, जिसके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई की जाती है। दोस्तों, Raja ji national park देहरादून तक फैला हुआ है और जो इसका क्षेत्रफल 820 वर्ग किलोमीटर में है। इस forest में एलिफेंट और टाइगर काफ़ी संख्या में हैंगे। बीएचईएल को आप जानते होंगे, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड, इसकी जो बाउंड्री है राजेंद्र नेशनल पार्क से लगी हुई है। बीएचईएल के अंदर भी कभी-कभी आपको एलिफेंट और टाइगर देखने को मिल सकते हैं। वहाँ कई वारदात, कई घटनाएं जानवरों, हिंसक जानवरों द्वारा वहाँ के आने जाने वाले लोगों पर अटैक करने की हो चुकी हैंगी। दोस्तों, अगर आप जंगल में जाने का शौक़ रखते हैं तो WILD LIFE PROTECTION ACT के अंदर प्रोविजंस हैं, आपको अनुमति लेनी पड़ेगी। वाइल्ड लाइफ जो आपका चीफ कंजर्वेटर होगा या सीएफ होगा, कंजर्वेटर forest होगा, डीएफओ होगा। वैसे इसके अंदर डायरेक्टर होते हैं, डायरेक्टर से आप परमिशन ले सकते हैं दोस्तों, और परमिशन लेके अंदर जा सकते हैं। अन्यथा WILD LIFE PROTECTION ACT 1972 की धारा 31 के अंदर जंगल में प्रवेश करना प्रतिबंधित है। इस जंगल को अभ्यारण्य भी बोलते हैं, इंग्लिश में हम सेंचुरी बोलते हैं। इसके अंदर आप प्रवेश नहीं कर सकते हैं, प्रवेश करने के लिए आपको परमिशन लेना होगा। दोस्तों, यदि आप प्रवेश कर जाते हैं और उसके बाद आप वहाँ पर शिकार करते हैं किसी जानवर का, तो या ट्रॉफीज वगैरह लेकर आते हैं, जा, जानवरों की खाल चुरा लेते हैं, तो उसके अंदर सेक्शन 51 के अंदर punishment का प्रोविज़न है। सेक्शन 32 के अंदर आप कोई भी हथियार लेकर जंगल में नहीं जा सकते हैं। अगर आप गए और पकड़े गए तो सेक्शन 51 में प्रोविज़न है जो आपको punishment होगा या जो सज़ा मैक्सिमम मिल सकती है। अगर आप शिकार नहीं करते हैं, जंगल में पकड़े जाते हैं बिना अनुमति के, तो उसमें तीन वर्ष की सज़ा का प्राविधान है और पच्चीस हज़ार रुपये का जुर्माना। दोनों सज़ा भी हो सकती है, जुर्माना दोनों साथ साथ हो सकते हैं। दोस्तों, यदि आप Raja ji national park में जानवरों का शिकार करते हैं और पकड़े गए मौके पर, तो उसमें आपको मिनिमम थ्री इयर्स से सेवन इयर्स तक की punishment का प्रोविज़न दिया गया है। यह offience नॉन बेलेबल offience है और इसके अंदर सेशन ट्रायल केस है, court में जाएगा, सेशन ट्रायल होगा। यदि आप फरार हो जाते हैं तो एनबीडब्ल्यू भी आपके जारी हो सकते हैं। दोस्तों, इसके अंदर bail आसानी से नहीं होती है और काफ़ी समय जमानत मिलने में लग जाता है। इसलिए कोई भी दुस्साहस forest के अंदर जाने का मत कीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर जाना बहुत रिस्की है, खतरा है, कभी भी कोई जानवर आपको अटैक कर सकता है। इस जंगल से शहर के अंदर भी कई जानवर आते जाते घूमते हुए देखे गए हैं। दोस्तों, इसके अलावा शिवालिक forest है जो चीला रेंज के अंदर आता है। चीला रेंज उसमें आता है, बल्कि चीला रेंज से लोग ऋषिकेश की तरफ जाते हैं और बीच में वहाँ गंगा भी बह रही है, नहर है, कैनाल है, उसको देखने के लिए जाते हैं, घूमने के लिए जाते हैं। दोस्तों दोस्तों शिवालिक forest चीला रेंज अक्टूबर में घूमने के लिए, पर्यटकों के लिए घूमने के लिए खुलता है और इसमें अगर आप जाना चाहते हैं तो एक फिक्स चार्ज है और आपको वहाँ पर उनका आदमी forest के कर्मचारी आपको घुमा के लाएंगे, खुली जीप में घुमा के लाएंगे। उनके पास पालतू एलिफेंट भी है, हाथी है, उसमें भी घुमा के लाएंगे। अक्सर हाथी वहाँ बहुत सैकड़ों की संख्या में हाथी वहाँ पर आपको देखने को मिल सकते हैं, पानी पीने आ जाते हैं। एक झुंड का झुंड, ग्रुप का ग्रुप आता है और कभी-कभी कई किस्से ऐसे हुए हैं, उन्होंने हाथियों ने अटैक कर दिया है, कई लोग तो जान बचाकर वापस आए हैं। दोस्तों, अगर आप सोशल फॉरेस्ट्री के अंदर या आसपास के गाँव के अंदर रह रहे हैं या आप वहाँ पर लकड़ी काटना चाहते हैं तो मत काटिएगा, चोरी मत कीजिएगा। लकड़ी काटने पर indian forest act की धारा 26 के अंदर punishment का प्रोविज़न है। अगर आप लकड़ी काटते हुए पकड़े गए तो उसके अंदर आपको एक हज़ार रुपये तक जुर्माना हो सकता है और जो लकड़ी का कंपनसेशन है एक लाख दो लाख रुपए है, वो court आपको कंपनसेशन भी लगा सकती है और लकड़ी सीज हो जाती है। ये लकड़ी बड़ी कीमती है और ये पेड़ हमारे बहुत कीमती हैं, हमारे पर्यावरण के लिए बहुत ही कीमती हैं। जगह जगह आप बल्कि हर आदमी को ये चाहिए एक पेड़ अपने घर पे लगाए, काटे नहीं। तो ये हमारा हरिद्वार शिवालिक रेंज और राजा नेशनल से घिरा हुआ है। आपको जब नजवाद से जाते हुए जाएंगे, आप नैनीताल जाएंगे, रास्ते में आपको बहुत सारे झुंड सुबह के समय है ना हिरन के और बारहसिंगा के घूमने को मिल सकते हैं। इस जंगल के अंदर नील गाय भी बहुत हैं जो रास्ते में आती हैं और कई बार दुर्घटना भी हो चुकी हैं। तो मैं अनुरोध करूंगा, अगर आप हरिद्वार जा रहे हैं, गाड़ी से जा रहे हैं या टू व्हीलर से जा रहे हैं रात के समय, तो देख के जाइएगा रास्ते में हाईवे पर, क्योंकि नील गाय भी कई बार टकरा चुकी है। दोस्तों, आज मैंने गाइड किया है forest के बारे में, यहाँ हरिद्वार में forest कैसा है। अगर आप देखना चाहते हैं तो अक्टूबर में आइएगा और चीला रेंज में परमिशन लेके घूमने के लिए जाइएगा। आपको मेरे व्यूज़ कैसे लगे तो मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट एपिसोड में मैं आपको बताऊंगा कि राजनीति पार्क में कितने हाथी हैं, कितने टाइगर्स हैं और कितने हिरन और बारहसिंगा हैं। इसकी गिनती होती है। इसका रिकॉर्ड उपलब्ध होने के बाद मैं आपके सामने फिर पेश करूंगा। तब तक के लिए गाइड्स मुझे इजाज़त दीजिए। नेक्स्ट एपिसोड में नई सब्जेक्ट के साथ आपको मिलूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।